वीडियोस अपलोड कर करके परेशान हो गए, अच्छी वीडियो भी बनाते हैं बट एक भी Video Viral नहीं होता, सिर्फ 8-10 व्यूज आते हैं, वो भी खुद ही देख लेते हैं। गाइज अक्सर इस तरह के मैसेजेस मेरे को आजकल व्हाट्सएप पे आ रहे हैं कि हमारा चैनल कब ग्रो होगा, हम भी मेहनत करते हैं, हम भी अच्छी वीडियो बनाते हैं, बट यूट्यूब हमारी वीडियोस को ग्रो नहीं कर रहा है, ना ही रैंक कर रहा है, ना ही उस पर व्यूज आ रहे हैं। सो गाइज आज मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा जिससे आपकी सारी वीडियोज वायरल होंगी, सारी वीडियोज पे व्यूज आएंगे, साथ ही आपको प्रूफ भी दिखाऊंगा। Hey guys, this is Sonu and you are watching T4 channel. So without wasting any time let's begin. Well guys, video पे व्यूज ना आने का ये जो प्रॉब्लम है इसका सॉल्यूशन और कहीं नहीं बल्कि आपके चैनल में ही है। इसके लिए सिंपली आपको अपने मोबाइल पे वाई टी स्टूडियो का ये एप्लीकेशन ओपन करना है। ये एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर से मिल जाएगा। सो, आजकल जो भी यूट्यूब चलाता है या फिर यूट्यूब पे वीडियोस अपलोड करता है उसके पास ये एप्लीकेशन होते हैं, क्योंकि यहाँ से वो सारे अपने यूट्यूब का डेटा एनालिसिस कर पाता है। सो सिंपली आपको इसे यहाँ पे अपने यूट्यूब आईडी से लॉगिन कर लेना है। Then आपको यहाँ पे एनालिटिक्स सेक्शन में व्यू मोर पे क्लिक करना है। जैसे आप व्यू मोर पे क्लिक करेंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा। यहाँ पे टॉप पे आपको रीच का ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक कर लेना है। Then आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। यहाँ ये रीच का सेक्शन है, यानी कि आपकी वीडियो कितने लोगों तक पहुंच पा रही है इसका पूरा डेटा यहाँ पे आपको मिलेगा। सो नीचे आपको यहाँ पे टॉप यूट्यूब सर्च टर्म मिलेगा, यानी कि कुछ ऐसे सर्च टर्म्स जो आपके चैनल के लिए सबसे ज्यादा सर्च हो रहे हैं और आपकी वीडियोज को डिस्कवरेबल कर रहे हैं, यानी कि लोगों के सर्च रिजल्ट में ला रहे हैं। सो यहाँ पे टॉप यूट्यूब सर्च टर्म्स में मेरे कौन कौन से टॉपिक्स हैं आप देख सकते हैं। लोगो कैसे बनाएं, शॉर्ट्स वीडियो कैसे बनाएं, इंट्रो कैसे बनाएं, यूट्यूब लोगो कैसे बनाएं और लोगो कैसे बनाएं, ये मेरे चैनल के लिए सर्च टर्म्स हैं। सो यानी कि इस टॉपिक पे मैं अगर वीडियो बनाता हूं तो मेरे वो वीडियोस जल्दी वायरल होंगे। ऐसे ही आपको नीचे यहाँ पे top video suggesting your content दिया हुआ है, यानी कि ऐसे वीडियो जो मेरे कंटेंट को, मेरे वीडियोस को लोगों को सजेस्ट कर रहे हैं, रिकमेंड कर रहे हैं, वो कौन कौन से टॉपिक है। How to make YouTube intro in KineMaster, how to make professional logo on mobile, ऐसे ही पांच दिए हुए हैं। साइड में इनका परसेंटेज भी दिया हुआ है कि कितने व्यूज मेरे चैनल पे ये ला के दे रहे हैं। सो इन सब टॉपिक पे अगर मैं वीडियो बनाता हूं तो मेरे वीडियोज रिकमेंड भी होंगे, और जब रिकमेंड होंगे यानी कि उनके YouTube इंटरफेस पे मेरी वीडियोस जाएगी तो प्रोबेबिलिटी है कि उस पर क्लिक करके लोग देखेंगे भी और मेरे वीडियोस पे व्यूज भी आएंगे। अब ये जो सर्च टर्म्स हैं ये सबके चैनल के लिए अलग अलग होंगे, आपके चैनल के लिए कुछ और होंगे, किसी और के चैनल के लिए कुछ और होंगे। ये सर्च टर्म्स और ये जो वीडियो रिकमेंडेशन का ये जो सजेशन दिया हुआ है top video suggesting your content, ये कैसे आता है मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूं। जैसे कि यहाँ पे सबसे ज्यादा जो मेरा वायरल वीडियो है, यहाँ व्यू मोर पे क्लिक करके और यहाँ पे वीडियो वाले सेक्शन में सॉर्ट बाय पे क्लिक करना है। Then आपको नीचे यहाँ मोस्ट व्यूड वीडियो पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो मेरी जो सबसे ज्यादा व्यूज लाने वाली वीडियो यहाँ पे है how to make professional logo, जो कि 1.4 मिलियन एक साल पहले मैंने अपलोड किया था, व्यूज लाया है। दूसरा है how to make YouTube shorts videos, और यहाँ पे तीसरा चौथा इंट्रो और लोगो से रिलेटेड ही जो वीडियोस हैं वायरल हुई हैं। तो कहने का मतलब क्या है, मेरे सर्च टर्म्स में भी क्या दिखा रहा है, लोगो कैसे बनाए, इंट्रो कैसे बनाए, ऐसे सर्च टर्म्स आ रहे हैं यूट्यूब के, जो मैंने रीच में दिखाया आपको।
तो क्या होता है कि जब कोई वीडियो आपके चैनल की वायरल हो जाती है, यानी कि उस तरह की वीडियोस को बहुत सारे लोग देखे हैं जो आपके चैनल की वीडियोस है, तो आपके चैनल की बाकी उसी तरह की वीडियोज जो सेम टॉपिक पे बनी होंगी उन सारे व्यूवर्स को भी यूट्यूब रिकमेंड करेगा कि ये भी वीडियोज इसी तरह की है, आप इसे भी देखना पसंद कर सकते हैं। सो यूट्यूब उनको करेगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप अपने यूट्यूब चैनल पे भोजपुरी गाने सर्च करोगे, ठीक है, तो YouTube आपके प्लेटफॉर्म पे भोजपुरी गाने ही रिकमेंड करेगा, ना कि इंग्लिश गाने, क्योंकि वो जानता है ये बंदा अगर भोजपुरी गाने सर्च किया है तो उसको भोजपुरी गाने पसंद है, तो इसको अंग्रेजी गाने में अगर रिकमेंड करूंगा तो कोई भी चांस ही नहीं है कि उस पर क्लिक करके वो देखेगा, सिर्फ भोजपुरी ही देखेगा, तो उसको बाकी भोजपुरी गाने उसको लिस्ट में उसके आने लगेंगे। सो सेम अगर आपकी कोई भी एक वीडियो वायरल हुई है तो उसी तरह की वीडियोस YouTube सामने वाले व्यूवर्स को रिकमेंड करने लगेगा आपके चैनल से। सो आपको क्या करना है, जो भी आपका वीडियो चैनल पे सबसे ज़्यादा व्यूज़ ला रहा है उसी तरह की आप वीडियोस बनाना शुरू कीजिए, और उसी तरह की वीडियोस जो होंगी ना आपके यहाँ रीच में, जो यहाँ पे टॉप यूट्यूब सर्च टर्म्स और top video suggesting your content होंगी, वो भी यहाँ पे जो लिस्ट बनेगा वो भी ऐसे ही बनेगा। जैसे कि यहाँ पे सारे वीडियोस जो हैं, सारे टॉपिक्स मेरे उन्हीं वीडियो से रिलेटेड हैं जो मेरी पहले वायरल हो चुकी हैं। यहाँ पे मैं आपको एक और चीज़ दिखाना चाहूँगा, जैसे कि मैं यहाँ पे अपना वीडियो जो भी मैं रिसेंट में अपलोड किया हूँ मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि कुछ दिन पहले मैंने यहाँ पे यह वीडियोस अपलोड किए हैं, जैसे यूट्यूब चैनल इंट्रो कैसे बनाए, how to make YouTube channel intro, वही सेम टॉपिक जो मुझे सर्च रिजल्ट में सजेस्ट किया गया था। तो यहाँ 19 आवर में 2400 व्यूज आए हैं। और उससे पहले जो मैंने वीडियो डाला था how to make professional intro for YouTube in KineMaster, same topic पे डाला था, तो उस पर भी एक दिन में 3.4 के यानी कि साढ़े तीन हज़ार के करीब व्यूज आए हैं। और जस्ट नीचे देखो मैं किसी दूसरे टॉपिक पे वीडियो बना दिया हूं जो कि है how to blur photo background like DSLR, तो इस पे सिर्फ एक दिन में 410 व्यूज आए हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे कि जो YouTube सर्च टर्म्स में जो टॉपिक्स दिए गए हैं उस पे मैं वीडियो बना रहा हूँ तो उस पे कितनी जल्दी कितने व्यूज आ जा रहे हैं, जबकि मैं उस टॉपिक से हट के कोई वीडियो बना रहा हूँ तो मेरे व्यूवर्स या फिर मेरी वीडियोज रिकमेंड में जा ही नहीं रही और ना ही उस पर व्यूज आ रहा है। दो तीन वीडियोज और आपको मैं दिखाना चाहूँगा यहाँ पे। फिर से जब मैं यहाँ पे नीचे बनाया how to make professional intro for YouTube in KineMaster, तो ये दो दिन में सिर्फ और सिर्फ दो ही दिन में 7.7 के व्यूज लाए हैं, जबकि जस्ट नीचे मैंने बना दिया है चीप ट्राईपोड। यहाँ पे मैंने एक ट्राइपॉड खरीदा था, उसकी अनबॉक्सिंग करके वीडियो बनाया था, तो वो चार दिन में सिर्फ पाँच सौ अड़सठ व्यूज लाए हैं, यानी कि चार दिन में पाँच सौ अड़सठ व्यूज और दो दिन में आठ हज़ार के करीब व्यूज। आप फर्क समझ सकते हैं। ऐसे ही आप यहाँ पे जितने भी मेरे वीडियोज को देखेंगे, आप जाके मेरा चैनल जाके चेक कर सकते हैं कि जो मैं इंट्रो, लोगो या फिर ग्राफिक डिजाइनिंग से रिलेटेड जो भी वीडियोज बनाए हूँ उस पर कितने व्यूज कम समय में आ जा रहे हैं, जबकि उस टॉपिक से हटके अगर मैं कोई टॉपिक चूज किया हूँ तो वो वीडियो मेरी मतलब क्रैश हो गई एक तरह से बोले तो उस पर एक भी व्यूज मतलब आने ही बंद हो जाते हैं। जो मेरे कुछ सब्सक्राइबर हैं वो जो इंटरेस्टेड है वही देख पा रहे हैं, बाकी यूट्यूब रिकमेंड ना कर रहा, ना ही वो किसी के सर्च प्लेटफॉर्म पे जा रहा है।
सो गाइस, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में बोला था कि आपके प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपके YouTube चैनल से ही मिलेगा। अब ये नहीं कि आप लोगो इंट्रो आउट्रो पे वीडियो बनाना शुरू कर दे तो आप पे व्यूज आ जाएगा, नहीं, ये सिर्फ और सिर्फ मेरे चैनल के लिए है क्योंकि इस तरह की वीडियोस मेरे चैनल पे पहले वायरल हो चुकी हैं। अब आपको चेक करना है कि आपके चैनल के लिए कौन सा वीडियो जो है आपके चैनल पर पहले से ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ ला रहे हैं। सो उसी टॉपिक पर आपको वीडियोज़ बनाने हैं या फिर रीच वाले सेक्शन में जाके यूट्यूब सर्च टर्म्स और रिकमेंडेशन कौन कौन से टैग्स को दिया गया है, कौन कौन से टाइटल को दिया गया है, उस पर आप वीडियो बनाना शुरू कर दीजिए। सो गाइज होप कि जो मैंने अभी आपको तरीका बताया वो आपको समझ आया होगा। तरीका बताया भी, साथ में आपको मैं प्रूफ भी दिखाया। सो जाइए आप भी अपने चैनल के लिए अप्लाई कीजिए। सो गाइज वीडियो पसंद आया तो उस वीडियो को लाइक करें और ऐसे इंटरेस्टिंग टेक नॉलेज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सो चलिए मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।